Welcome back everyone, फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने घर में बड़े आसानी से गुलाब की कटिंग कैसे लगाएं। तो मैं जो आपको ये तरीका बताऊंगा ये एक बिल्कुल ट्राइड एंड टेस्टेड और न्यू तरीका है, जिससे कि आपकी कटिंग बस चार या पाँच दिन में ही तैयार हो जाएगी। जैसा कि आप अपने सामने देख सकते हैं, मैं ये गुलाब की पांच कटिंग लाया हूँ। ये आपको भी ऐसी मैच्योर कटिंग लेनी है, ना ज़्यादा वो कच्ची कटिंग हो और ना ही ज़्यादा बूढ़ी कटिंग हो। आपको ऐसी मैच्योर सी नॉर्मल एज की कटिंग लेनी है। ये इंग्लिश रोज़ की कटिंग है। आपको इंग्लिश रोज़ की कटिंग हर कोई नहीं दिखाता कि कैसे लगाएं, क्योंकि जो देसी गुलाब होती है हमारी वो बड़ी आसानी से लग जाती है, और जो इंग्लिश रोज़ की कटिंग होती है वो आसानी से नहीं लगती। तो मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ, आप कटिंग लाते समय देखें कि आपके कटिंग में चार पांच बर्ड हो और वो बर्ड ऊपर से ख़राब ना हो या सड़ी गली ना हो, जिसमें आपकी छोटी छोटी बर्ड आ रही हो, आप वैसे ही कटिंग लाएं, क्योंकि वही कटिंग आपकी लगेगी। और ये इंग्लिश रोज़ है, ये थोड़ा लगाना मुश्किल होता है, इसलिए आप बिल्कुल बढ़िया सी ढंग की बर्ड वाली मैच्योर कटिंग ही लाएँ। तो अब देखते हैं कि अपने गुलाब की कटिंग को, इंग्लिश गुलाब की कटिंग को कैसे लगाएँ। तो कटिंग लगाने के लिए आपको कुछ ज़्यादा नहीं चाहिए, आपको बस सैंड चाहिए। जैसा कि आप ये देख सकते हैं, जो घर बनाने वाला जो बजरी सैंड होता है वो नॉर्मल नदी का, और ये मैंने गोबर की खाद ले ली है, बिल्कुल वेल डिकम्पोज गोबर की खाद है ये। तो मैं इन दोनों को आपस में मिला दूंगा। इन दोनों को मिलाने से पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, यह है हमारा रूट हार्मोन। हम इसी की मदद से अपनी इंग्लिश रोज़ की कटिंग लगाएंगे, जिससे कि हमारी कटिंग केवल चार या पाँच दिन में ही तैयार हो जाएगी। आपने बहुत जगह देखा भी होगा कि आपको बताएंगे कि वो एलोवेरा से लगा लो या सिनेमन पाउडर से लगा लो, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, उससे उतना ही समय लगता है। तो आप बेहतर होगा कि आप रूट हार्मोन से लगाएं, ये बहुत ही बढ़िया होता है आपकी कटिंग को लगाने के लिए। क्यों आप अपनी कटिंग को एक फालतू सस्ते से चीज़ के पीछे बर्बाद कर दोगे, तो रूट हार्मोन आप भी ले लें। मैं अपनी कटिंग जो ये आप गिलास देख सकते हैं प्लास्टिक की डिस्पोजल, तो मैं इसी में लगाता हूँ ताकि इसमें बाद में ट्रांसफ़र करने में आसानी रहती है। अगर आप सबको एक साथ लगा देंगे एक ही किसी पॉट या किसी चीज़ में, तो वो उखाड़ने में उसके जड़ टूट जाते हैं और फिर वो ट्रांसफ़र करते समय थोड़े दिनों बाद मर जाता है। तो आपकी कटिंग अनसक्सेसफुल होने का ये भी कारण होता है। तो ये पॉइंट आपको कोई नहीं बताएगा, तो इसलिए आप ध्यान रखें। तो ये जो दोनों मिक्सचर हैं ये मैंने मिक्स कर लिया है बिल्कुल ढंग से, और अब इन मिक्सचर को मैं अपने ग्लास में भर लूँगा। तो आप भी ऐसे भर लें। मिक्सचर भरते समय आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आप बिल्कुल टाइट से भरें, इसमें कोई भी एयर पॉकेट्स ना रहें। अगर एयर पॉकेट्स रह जाएंगे तो आपकी कटिंग मर जाएगी। और ग्लास में लगाने से पहले आप इसमें ड्रेनेज होल का चेक ज़रूर कर लें। तो ऐसी करके आप भी बिल्कुल टैप करके इसको भरें। तो ये मैंने पाँच गिलास भर लिए अपनी पाँच कटिंग के लिए। और अब मैं अपनी कटिंग में रूट हार्मोन लगाऊंगा, तो उसके लिए आपको भी एक कोई बाउल में थोड़ा सा पानी ले लेना है और उसमें अपने जो ये कटिंग है rose cutting, English rose cutting, इसको पानी में लगा देना है। इसके पिछले वाले हिस्से में आपको ध्यान रखना है, आपको कटिंग के में जो रूट हार्मोन है वो पीछे वाले हिस्से में लगाना है, आप कहीं कटिंग उल्टी ना लगा दें। इसलिए जब आप जहाँ से काटें वहाँ पे इसमें कोई मार्क लगा दें जिससे कि आपको याद रहे।
तो ऐसे ही करके हम अपने रोज़ कटिंग में पानी लगा देंगे ताकि इसमें जो हमारा रूट हार्मोन है वो ढंग से चिपक जाए। तो ये हमने सब इसमें पानी लगा लिया है और अब हम इसमें अपनी रूट हार्मोन लगाएँगे। अब हम अपनी कटिंग में रूट हार्मोन लगाना शुरू करते हैं। तो जिस तरफ़ से आपने अपने कटिंग में पानी लगाया था उसी तरफ़ से लगाना है। तो ऐसे करके आप भी इसमें ढंग से लगा लें, आपको कोई इसमें कंजूसी नहीं करनी है। अगर आपका पौधा एक बार ढंग से सक्सेसफुल हो जाएगा तो आपके सारे पैसे एक बार में ही वसूल हो जाएँगे। तो ऐसी करके आपको जो कम से कम एक नोड नीचे वाली एक बैक नोड तक आपको एक कटिंग लगानी है, क्योंकि नोड के तरफ़ से ही, नोड रीजन से ही आपके रूट्स बाहर आएँगे। आप इस बात का ज़रूर ध्यान दें, कम से कम एक जो नोड है आपकी वो आप सॉइल में ज़रूर दबाएँ, और नहीं तो आप इससे भी ज़्यादा दबा सकते हैं ताकि रिज़ल्ट और भी आपको बढ़िया मिले। तो ये हमने अपनी पाँचों के पाँचों कटिंग में रूट हार्मोन बिल्कुल ढंग से लगा लिया है। तो आपको भी ऐसे ही करके रूट हार्मोन लगा लेना है। तो अब हम इन कटिंग को डायरेक्ट इसमें होल करने के बाद लगा देंगे। तो आप भी इसमें डायरेक्ट ना लगाएँ, अगर आप इसमें डायरेक्ट अपनी कटिंग घुसा देंगे तो वो जो रूट हार्मोन है वो साफ़ हो जाएगा, तो फिर फ़ायदा क्या होगा रूट हार्मोन लगाने का। तो आप किसी भी चीज़ से ऐसे लकड़ी के हेल्प से आप इसमें होल कर लें और फिर इसमें कटिंग लगाएँ। तो मैं ये बस आपको दिखाने के लिए दो ग्लास मैं तैयार कर रहा हूँ और फिर उसके बाद मैं अपनी पाँचों कटिंग लगा दूँगा। तो होल करने के बाद आप डायरेक्ट इसको बस कुछ नहीं करना, आपको ऐसे घुसा देना है और ऊपर से आपको इसको ढंग से प्रेस करना है ताकि इसमें एयर ना रहे। तो ये मैंने अपने पाँचों के पाँचों कटिंग लगा लिया है और कटिंग लगाने के बाद इसको ढंग से प्रेस कर दिया है। तो आप भी ऐसी करके बड़े आसानी से अपने घर में जो है इंग्लिश रोज़ की कटिंग वो लगा सकते हैं। तो अब जो मेन ट्रिक है जिसके वजह से आपकी जो कटिंग है वो चार पाँच दिन में ही तैयार हो जाएगी, तो उसके लिए आपको थोड़ा सा एक बाउल में पानी लेना है और उसमें रूट हार्मोन मिलानी है। जैसे कि आप मुझे देख सकते हैं, आपको भी सेम ऐसे ही करना है और इस पानी को मिक्स करने के बाद आपको इन सब में डालना है। एक एक करके मैं ये रूट हार्मोन वाला पानी सब में डालता हूँ और इसका रिज़ल्ट भी मैं आपको इसी वीडियो में दिखाऊंगा, तो आप बने रहिए। और रिज़ल्ट और भी जल्दी पाने के लिए आपको एक काम और करना है, तो आप इसके लिए कोई पॉट या कोई छोटा बकेट हो वो ले लेना है। मैंने एक पेंट की बकेट ले ली है और इसमें अपना जो मिक्सचर था बचा हुआ जिसमें हमने कटिंग लगाई थी वो मिक्सचर इसमें डाल देना है और इसमें एक एक करके आपको ऐसे ग्लास सेट करने हैं लाइन वाइज, जिससे कि इसी में मॉइस्चर बना रहे और जितना मॉइस्चर बना रहेगा उतना ही आपके रूट्स जल्दी आएंगी कटिंग में। तो ये आप डायरेक्ट धूप में ना रखें, इसमें ऐसे कर दें और इसमें जो साइड साइड आपको जो होल दिख रहे होंगे ग्लास रखने के बाद जगह बची है, इसमें भी हम ये सॉइल रख देंगे ताकि मॉइस्चर ढंग से बना रहे। और अगर हमारी रूट्स बड़ी होंगी तो वो नीचे पॉट जो है हमारा उसमें चले जाएगा। तो ये हमने भर दिया है और इसमें साइड साइड से इसको ऐसे फिल कर देंगे। तो आपको भी सेम इसी तरह से करना है।
तो welcome back दोस्तों, आफ्टर फाइव डेज़ ये आया हमारा रिज़ल्ट। तो आप देख सकते हैं इसमें कितनी सारी छोटी छोटी बर्ड्स आ गई हैं। तो अगर आपको विश्वास ना हो तो आप वीडियो को बैक करके भी देख सकते हैं, जिसमें हमारे एक भी बर्ड नहीं थे और एक भी लीव्स नहीं थी। केवल एक कटिंग में ऊपर तीन चार लीव्स थी, वही थी, और ये सब बाकी जो है नए नए बर्ड आए हैं पाँच दिन के अंदर। तो यही होता है रूट हार्मोन का कमाल। तो मैं आपको घुमा घुमा के पूरा हर एक एक कटिंग में दिखाता हूँ। हमारी पाँच की पाँचों कटिंग लग चुकी है। आप एक एक कटिंग में आप दस दस बारह बारह बर्ड देख सकते हैं। तो जितने ज़्यादा बर्ड होंगे आपके फ्लावर भी उतने ज़्यादा आएँगे, क्योंकि उतने ही ज़्यादा आपकी ब्रांच भी बनेती है। तो इतनी बेहतरीन रिज़ल्ट आप भी अपने घर में पा सकते हैं, जो जो टिप्स मैंने बताए हैं वो अपना के। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई हो, और अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.